हरि ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय श्री राम। साथियों नमस्कार। साथियों, Astrologer J.k. Rai का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों, जैसे तमाम मैं आपको हर मास में ये बताता हूँ कि किस सूर्य भगवान की संक्रांति किस राशि पर हुई, तो उस राशि के लोगों को उस राशि में उनके जाने की वजह से शेष राशियों के लोगों पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है, या जिस राशि में गए उस राशि वालों को क्या प्रभाव पड़ता है, यह मैं गोचर प्रभाव के रूप में आपको हर मास में इसको वीडियो बताता रहूँगा संक्रांति का। तो इस साथियों, इस बार में सूर्य भगवान वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि पर संक्रांति करने वाले हैं, तो उस पर जाने वाले हैं वृश्चिक राशि पर तुला छोड़ करके, तो उनके जाने से से समस्त, समस्त राशियों पर उसका क्या प्रभाव, शुभ अशुभ प्रभाव, प्रभाव पड़ेगा, इस, इस विषय में, इस वीडियो में ही बताऊंगा आपसे। यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार उपस्थित हो तो हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन घंटी प्रेस कर लें, जिससे आपको नई नई बातें समय से पता चलती रहे, आप उनसे अवगत होता है। तो साथियों, कार्तिक ये शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि और 17नवंबर दिन शुक्रवार को ये सूर्य भगवान वृश्चिक राशि में रात्रि आठ बजे छब्बीस मिनट पर काशी मान के अनुसार प्रवेश करेंगे। तो साथियों, अन्य राशियों पर, समस्त राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इसको आपको बत-, मैं बता दूं। तो सर्वप्रथम मेष राशि पर साथियों, तो इसमें जब वृश्चिक राशि पर जब सूर्य भगवान आएंगे तो व्यक्ति को अपने पूर्व जन्म के या पूर्व समय किए गए कर्मों के दुष्ट बुरे कर्मों का फल मिलता है। शरीर में रोग की आगमन हो जाता है, शरीर, शरीर में पीड़ा बनती रहती है, जुर्माने होने का भय लगा रहता है, स्त्री को भी कुछ कष्ट होता रहता है और खर्चा अधिक हो जाता है, कभी-कभी बुखार आएगा और ब्लड सर्कुलेशन में भी कुछ दिक्कत हो सकती है और समाज में अथवा अपने परिवार में, रिश्तेदारी में कुछ अपमान का भी भय होता है। तो मेष राशि वालों के लिए यह जो दुष्परिणाम दिखाई पड़ रहे हैं, तो इसके लिए उनको क्या चाहिए साथियों, जो है कि सूर्य भगवान की आराधना करें, उस भगवान को आप जल दें अथवा ओम घृणी सूर्याय नमः का पाठ करें और घृणी सूर्याय नमः का जप करें अथवा जल दें, और दोनों करें तो दोनों और अच्छा रहेगा। तो इस तरह से आपको बुरे समय में कमी मिले, बुरे फल में कमी आ जाएगी। उसके बाद साथियों आते हैं वृष, वृष राशि पर। तो साथियों, वृष राशि के स्वामी शुक्र ग्रह होते हैं।
तो साथियों, उसमें क्या होगा, इसमें पत्नी, पति पत्नी में आपस में दंपति जीवन में वैमनस्य होने का कुछ संकेत बन रहा है और स्त्री और पुत्र बीमार भी हो सकते हैं, कारोबार में दिक्कत हो सकती है, आंखों में कष्ट हो सकता हो सकता है, पेट में कष्ट हो सकता है, शरीर में कष्ट हो सकता है और मानहानि के कारण आपको अत्यंत अपमान का अनुभव झेलना पड़ सकता है। तो साथियों, स्त्री के कारक शुक्र ग्रह होते हैं और पुत्र के कारक में मंगल बृहस्पति भी होते हैं, सूर्य भी होते हैं। तो आपको वृष राशि वालों के लिए कुछ समय कुछ ठीक ज़्यादा कुछ खराब दिखाई पड़ रहा है। तो सर्वप्रथम आपको अपने ही राशि स्वामी को मजबूत करना चाहिए, जो है जो शुक्र के वृष राशि के स्वामी जो शुक्र ग्रह हुए, तो शुक्र ग्रह के लिए ओम द्रांग द्रींग द्रौंग स शुक्राय नमः का जाप कर लें। यदि आप जाप करने वाली स्थिति में नहीं है, किसी अन्य संप्रदाय से हैं, चाहते हैं शुक्र को मजबूत करना, तो आपको क्या चाहिए कि आप जो आटा लाते हैं मार्केट से अपने खाने के लिए, आटे में आटे को देसी घी में थोड़ा भून करके और पीसी हुई ये क्या कहते हैं कि चीनी शक्कर को मिला करके और जहाँ चींटियाँ रहती हैं वहाँ उसको छिड़क दें, इससे भी आपके शुक्र ग्रह आपके अनुकूल होने लगेंगे। अब साथियों आएंगे मिथुन राशि पर। तो मिथुन राशि के जो स्वामी होते हैं वो बुध होते हैं, तो उनको क्या होना है साहब, बड़े मजे आने वाले हैं, समस्त कार्यों में शुद्धि होने की, सिद्धि होने के योग बनने वाले हैं, धन प्राप्ति होने वाला है। अगर कोई विरोधी होगा, शत्रु होगा, स्वयं आपके शरणागत हो जाएगा, प्रभु मुझे क्षमा करो, मैं आपसे जीत नहीं सकता हूँ। तो आपके स्टेटस में भी वृद्धि हो सकती है, आपके जो स्टेमिना है, आपका स्वास्थ्य है, इसमें बहुत एक अच्छा निखार आ सकता है। और मतलब कुल मिलाकर के मिथुन राशि वालों के यह बल्ले बल्ले का समय रहेगा, बहुत अच्छा समय रहेगा। हाँ, यह है कि आप इस समय को गेन करें, मतलब कोई अच्छे प्रोग्राम करें, कुछ अच्छे कुछ अर्निंग करें, करने का काम करें, जिसमें कि आपको यह समय आपके अनुकूल बना रहे जो है, और उससे आप लाभ उठाते रहें। तो साथियों, अब आएंगे कर्क राशि। कर्क राशि के जो स्वामी होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं चंद्रमा होते हैं, और कर्क राशि वालों के जीवन में उनके उतार चढ़ाव लगे ही रहता है, स्थिरता नहीं रह जाती है। तो इसमें क्या हो रहा है कि मन में मानसिक भ्रम की स्थिति बन सकती है उनके जीवन में। भ्रम में कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आप सोचेंगे कि यह ठीक है तो बात नहीं ठीक है, क्या यह व्यक्ति खराब है कि खराब है, या मुझे मेरी पत्नी मुझे मानती है कि नहीं मानती है। इस तीसरा किसी प्रकार का भ्रम आपको उत्पन्न हो सकता है। शारीरिक और मानसिक शक्ति में कमी आ सकती है, स्वयं और संतान को रोग कष्ट हो सकता है, धन हानि हो सकता है, वाद विवाद हो सकता है।
तो साथियों, यदि मानसिक भ्रम की स्थिति बन रही है तो ओम सोम सोमाय नमः का पाठ करें। शाम को जब सूर्य, जब चंद्रमा उदय हो तो उनको प्रणाम करें। ओम सोम सोमाय नमः उनको कहा प्रणाम करें। नहीं अगर चंद्रमा उदय हो रहे हैं तो चंद्रमा की दिशा में ही खड़े होकर आप प्रणाम करेंगे, तब भी वो मतलब कि कुछ सपोर्ट ही मिलेगा। और यदि आप एक मंत्र बता रहा हूँ, ओम दधि शंख तुषाराभम क्षीरोदरण समम नमामि शशिनम सोमम समोर्वकुटभूषणम, एक दो बार चला के उसको पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो इसमें हमने सूर्य सूर्य चंद्रमा को प्रणाम किया। यदि आप इस मंत्र को नहीं बोल सकते हैं तब भी आप उनको चंद्रमा को प्रणाम करें और उनसे अपने अपराधों की क्षमा मांगे और कहें कि मुझे मानसिक शक्ति दो, मेरी स्त्री को सबको स्वस्थ करो, मेरे संतान को सबको स्वस्थ करो और मुझे भी स्वस्थ प्रसन्न रखो जो है। अब साथियों आएंगे सिंह राशि पर। तो सिंह राशि के स्वामी जानते हैं कि सूर्य भगवान होते हैं और सूर्य भगवान उस अपनी ही राशि पे आ रहे हैं, तो क्या करने वाले हैं? जमीन जायदाद मकान इत्यादि के कार्यों में कुछ विघ्न पैदा हो सकता है, यात्रा में असुविधा हो सकती है, सुखों में कमी हो सकती है, घरेलू कलह उत्पन्न हो सकता है, मानहानि की संभावना बनी रहती है। तो सिंह राशि वालों के लिए अपने सूर्य भगवान की पूजा करनी चाहिए। ओम जपा कुसुम संकासम काश्यपेय महाद्युतिम तमोहरिम सर्वपापघ्नम प्रणतोस्मि दिवाकरम, इस मंत्र से सूर्य भगवान को प्रणाम कर लें। ओम ओम घृणि सूर्याय नमः कहते हुए उनको जल दें। जल देने की विधि हमने आपको अपने तमाम वीडियो में बता रखी है, कृपया वहाँ से देखें। इसमें पुनः दोहराने की कोई उचित उचित नहीं है। जल देने के लिए मैं बहुत अच्छी सी विधि आपको बता रखी है, कैसे जल दिया जाएगा जिससे भगवान सूर्य को प्रसन्न किया जा सके। अब साथियों आते हैं आपको कन्या राशि पर। तो कन्या राशि के स्वामी बुध ग्रह होते हैं। आपने देखा कि मिथुन वालों के लिए तो बड़ा मजे था जो है, और उसी तरह से कन्या राशि वालों के भी जीवन में बाहर बाहर आने वाली है। मतलब उनके बेरोजगार को रोजगार मिलने वाला है जी। आ, किसी को धन की आवश्यकता है तो उसमें उसको अनायास किसी न किसी कारण से धन आ जाता है। शुभ फल मिलेंगे जो है, मान सम्मान मिलेगा। गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स होंगे, स्टाफ होंगे, उनसे आपकी मुलाकात अपने आप होगी, उनसे वजह से आपको सहयोग मिलेगा, समर्थन मिलेगा, मंद मान प्रतिष्ठा वृद्धि होगी, सब कुछ अच्छा रहेगा। मतलब इस समय में आपका जो गोचर जब वृश्चिक का गोचर हो जाएगा तो साथियों इसमें आपके बल्ले बल्ले हो जाएगा। शुरू मैंने आपसे कह दिया था, बहुत मजे मजे आएंगे और बहुत आप सपन सप, सुख संपन्नता का अनुभव करेंगे। मन में खुशी का वातावरण रहेगा और आपके घर में भी अच्छा वातावरण बना रहेगा। तो अब आएंगे वृश्चिक राशि पर। तो साथियों अपने ही घर में, मतलब कि ये वृश्चिक राशि के स्वामी होते हैं मंगल, और मंगल और सूर्य आपस में मित्र हैं। तो मंगल राशि पर सूर्य का गोचर क्या हो रहा है?
स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, आंखों में कष्ट हो सकता है, पेट में कष्ट हो सकता है, बिना किसी उद्देश्य के आप भ्रमण कर सकते हैं, कार्य उद्देश्य पूरा नहीं होगा, हृदय रोग हो सकता है, मान सम्मान में कमी आ सकती है, पेट में रोग, पेट में रोग, आंख में रोग और थकावट, हृदय रोग, इस सब इत्यादि के उपाय बन सकते हैं। तो इसमें यदि आप ज़्यादा पीड़ित हो, हो तो देखिए आप अपने स्वामी जो वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल होते हैं, मंगल को प्रसन्न करने के लिए, मंगल ग्रह को प्रसन्न करने हम भगवान जी की शरण में, हनुमान जी की शरण में जाते हैं, क्योंकि उनके अधिष्ठाता देवता होते हैं। तो आप हनुमान जी की तो तमाम आराधनाएं हैं। ओम मित्रा ओम ओम हनुमान अंजनी सुत वायुपुत्र महाबली रामेष्ट फाल्गुन सखय पिंगाक्ष अमित विक्रम उदधि गमन सीता शोक विनाश लक्ष्मण प्राण दाता दस दर्प, ये हनुमान जी के बारह नाम हुए। ओम हनुमान अंजनी सुत वायुपुत्र महाबली रामेष्ट फाल्गुन सखय पिंगाक्ष अमित विक्रम उदधि कमल सीता शोक विनाशन लक्ष्मण प्राणदाता दस दर्पहा। सुबह उठते ही और शाम को सोते समय जो है इस बारह नाम का हनुमान जी का आप श्रवण करें, हनुमान जी के मंदिर में जाकर दर्शन करें और उनके पैरों के तरफ से वो तिलक लगावें। ये सब व्यवस्था करने से आपका समय जो खराब था वो ठीक होने लगेगा, आपकी परेशानियों में कुछ कमी होने लगेगी। अब साथियों आएंगे ना आपके धनु राशि पर। तो धनु राशि के स्वामी बृहस्पति ग्रह होते हैं, तो इनके लिए यह समय ठीक नहीं है। कमाई कम, खर्चा ज़्यादा, कार्य एवं पद की हानि। यदि किसी किसी विभाग में है और आपके खिलाफ कोई जांच बैठ रही है तो हो सकता है आपको टर्मिनेशन भी हो सकता है, आपको सस्पेंशन भी हो सकता है। तमाम तरह की कठिनाइयाँ झेलनी पड़ सकती हैं, तमाम वो ज्वर आदि रोग उत्पन्न हो सकते हैं, आंखों में कष्ट की संभावना बनी रह सकती है। तो साथियों क्या करना चाहिए आपको जो है, आप अपने राशि स्वामी बृहस्पति बृहस्पति भगवान की पूजा करें, उनके साथ साथ सूर्य भगवान की पूजा करें। अगर बेहतर ही रहेगा कि आप ओम घृणी सूर्याय नमः अथवा ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं स सूर्याय नमः, ये घृणी सूर्याय नमः में एक नंबर पावर है तो इसमें तीन नंबर पावर होगा। ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं स सूर्याय नमः। आप ज़्यादा कष्ट है तो इस मंत्र का जाप करें, रोज एक माला क्या करें। हाँ, कोशिश करें कि इसको दिन में ही सुबह कर लें ताकि रात को नहीं। सूर्य भगवान चूँकि दिन में रहते हैं इसलिए दिन में उनका जप करना विशेष फलदायी रहेगा। अब साथियों आएंगे मकर राशि पर। तो मकर तो मजे आने वाले साथियों ने मकर राशि के उनके लोगों के लिए आग, आम, आमदनी के कई स्रोत बनने वाले हैं, मतलब कई तरह से पैसा आएगा। और अगर अपॉइंटमेंट के लिए कहीं प्रयासरत हैं तो उसमें अपॉइंटमेंट भी मिल सकता है। अन्न धन इत्यादि सबकी जो है प्रचुर मात्रा में वर्षा होने वाली है। राज्य की ओर से भी कृपा प्राप्त होने वाली है। पदोन्नति अगर आप पहले से एम्प्लॉयमेंट हैं तो आपके प्रमोशन भी हो सकता है। और यदि आप अभी पिता के आश्रित हैं तो पिता से भी कुछ विशेष लाभ होने की संभावना बन सकती है।
अब साथियों आएंगे कुंभ राशि पर, तो कुंभ राशि के स्वामी भी शनिदेव होते हैं। और इन लोगों के लिए यह समय बहुत अच्छा होगा। प्रत्येक कार्य में सफलता मिल सकती है, पदोन्नति हो सकती है। अगर प्रयासरत है नौकरी के लिए, लाइन लगे हैं तो नौकरी मिल सकती है। मान सम्मान गौरव प्रतिष्ठा सब कुछ की वृद्धि होने वाली है। तो कुंभ राशि वालों के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। अब साथियों आएंगे मीन राशि पर, तो मीन राशि वालों के लिए समय थोड़ा ठीक नहीं रहेगा। अकारण झूठा आरोप लग सकता है, बदनामी हो सकती है, आय कम और खर्च ज़्यादा हो सकता है, रोग अटैक कर सकता है, अपमान के आप भय से अप, ग्रसित रहेंगे कोई मेरा अपमान हो जाए। हर उद्योग धंधे में सब असफलता मिलने के चांस चांस बन जाएंगे। तो साथियों इसमें आपको थोड़ा सा धैर्य धारण करना चाहिए कि आप बिल्कुल शांत रहें, मतलब कि कोई एक्टिविटीज विशेष धन की न करें जिससे कि आप कहीं इन्वेस्ट आपने किया तो आपको पैसा डूब सकता है, फंस सकता है। तो इसमें जो एक महीना का समय होगा जिसमें थोड़ा सा आपको अपने को नियंत्रण रखना होगा और अपने स्वास्थ्य इत्यादि की रक्षा करने के लिए ओम ग्रां ग्रीं ग्रौं स गुरुवे नमः, ओम देवानां च ऋषीणां च गुरुं कांच सन्निभं बुद्धिभूतं त्रिलोकेशं तम नमामि बृहस्पतिम, इस मंत्र से प्रणाम करें। ओम ग्रां ग्रीं ग्रौं स गुरुवे नमः का एक माला का जाप कर लें, इससे आपका कल्याण होगा, आसन्न समस्याओं से मुक्ति मिलेगी और समस्याओं और आपका जो आ, काम बिगड़े रहेंगे उसमें कुछ सुधार होने की संभावना बनी रहेगी। तो इस तरह साथियों हमने आपको सूर्य भगवान की वृश्चिक राशि संक्रांति के रूप में मेष से लेकर मीन तक के बारह राशियों के फल के विषय में आपको उपाय बता और फल बताया। अगर ग्रह खराब है, राशि खराब फल देने वाली, तो उसके क्या उपाय किए ये भी मैंने आपको बताया। आशा है कि आपको यह जानकारी छोटी सी अच्छी लगी होगी। और आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। और आपने हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देंगे आपको बहुत बहुत धन्यवाद।